हमारे giveaway contest में participate करें और Gizmo India YouTube चैनल को subscribe करके बेल notification को on करें ताकि आने वाली सारे वीडियो और giveaway's की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुचें मोट रोला ने बहुत सालों कि यndiya में अपने flagship smartphone launch कर दिया हो शका है और आप जाके smartphone इंडिया में प्रेश रेट भी सपोर्ट करता है यह स्मार्टफून में दिया गया है इंडिस्प्ले फिंग पिंड सेंसर और यह प्रोटेक्टेड है कोर्निंग गोरिला ग्लास 5 से मोट्रोला एच प्लस आता है 5000 एमेज बैटरी के साथ जो 15 वाट फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है और य स्मार्टफून में यूज़ किया गया है 12GB LPDDR5 RAM और 256GB UFS 3.0 इंटर्नल स्टोरेज मोटरोला एच प्लस चलता है Android 10 पर जो साथ में आता है 5MP फ्रेंट फेसिंग कैमरा जो पंचोल डिस्प्ले के अंदर है कनेक्टिवीटी की बात करें तो इसमें सारे कनेक्टिवीटी ऑप्शन दिये गए हैं जैसे के USB टाइप C पोर्ट 3.5 mm आडियो पोर डूल 5G का सपोर्ट Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 और NFC Motorola H Plus एक बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है जिसमें बहुत अच्छे फीचर्स है लेकिन इस फोन में बस हमें एक ही कंप्लेंट है ये स्मार्टफोन आता है P2i water repellent feature के साथ इस फोन में हमें IP68 की protection नहीं देखने मिलती है P2i nano coating स्मार्टफोन को पानी से तो बजा सकता है लेकिन ये उतनी protection नहीं दे सकता जितना IP67 या फिर IP68 दे सकता है Motorola H Plus इंडिया में आता है सिर्फ एक ही color variant में जो है thunder grey और ये स्मार्टफोन आता है सिर्फ एक ही RAM और storage variant में जो है 12GB RAM with 256GB internal storage जिसकी इंडिया में प्राइस है 74,999 रूपीस Motorola H Plus की price बहुत ही ज़ादा है अगर ये स्मार्टफोन की price 55,000 के आसपास होती थी तो ये बहुत ही अच्छा smartphone साबित होता था इंडियन स्मार्टफोन मार्केट के लिए लेकिन ये smartphone की price बहुत ही ज़ादा है तो यही था Motorola H Plus आपको ये smartphone कैसा लगा और आप इस phone के बार में क क्या सूचते हैं नीची कमेंट में जरूर लिखे तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए stay home stay से